जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक जबरदस्त जानकारी दूंगा और ये जानकारी जुड़ी है OROP 3 pension table के बारे में और OROP 2 pension table के बारे में। दोस्तों पहले cda और pcda से जवाब मांगा गया था आरटीआई के बेस पर कि जो आपने OROP 2 pension table बनाई उसमें आपने क्या फिगर लिया, एवरेज कैसे निकाला, मिनिमम और मैक्सिमम क्या निकाला। तो दोस्तों pcda ने, cda ने फिर वो डाटा शेयर करा था, वो पब्लिक करा था कि हमने OROP 2 pension table बनाने के लिए मिनिमम और मैक्सिमम ये लिया। लेकिन दोस्तों तब भी बहुत से pensioner को नुकसान हुआ, चाहे वो एक्स ग्रुप को लेकर हो चाहे फिर वो वाई ग्रुप को लेकर हो। तो दोस्तों क्या ये सेम चीज OROP 3 pension table में भी होने वाली है? दोस्तों जैसा आपको पता है सोशल मीडिया पे एक टेबल वायरल हो रही थी OROP 3 की। OROP 3 की एक टेबल वायरल हो रखी थी जिसमें मिनिमम मैक्सिमम दे रखा था। लेकिन दोस्तों pcda cda ने OROP 2 के आंकड़े पहले ही दे दिए थे कि ये हमने मिनिमम मैक्सिमम लिया है। तो दोस्तों दोनों टेबल का मैं कंपैरिजन करूंगा, OROP 3 का भी और OROP 2 का भी। तो दोस्तों इसमें हम देखेंगे कि मिनिमम और मैक्सिमम कितनी बढ़ोतरी हो रही है OROP 3 में, जो सोशल मीडिया पे टेबल निकली थी। और हम ये भी जानेंगे क्या ये टेबल बिल्कुल एग्जैक्ट है, इसी के अनुसार हमें OROP 3 pension table मिलेगी। दोस्तों ये चीज मैं आपको इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि मुझे मिनिमम और मैक्सिमम के आंकड़े मिले हैं OROP 2 table के, इसलिए मैं इसे कंपेयर कर रहा हूं OROP 3 table के साथ, ताकि मैं आपको भी समझा पाऊं। दोस्तों सबसे पहले हम OROP 2 pension table के बारे में समझेंगे। मैंने इसमें कुछ रैंक लिए हैं, सिपाही की, नायक की, हवलदार की, नायब सूबेदार की और सूबेदार की। सबसे पहले हम OROP 2 की टेबल समझेंगे कि इसमें मिनिमम और मैक्सिमम क्या लिया है इन रैंकों का। फिर मैं आपको OROP 3 pension table की तरफ ले चलूंगा जो कि एक अप्रॉक्स है। दोस्तों सबसे पहले OROP 2 table, सिपाही थे दोस्तों इसमें 17 साल में मिनिमम इसमें लिया है 17,363 और मैक्सिमम लिया है 19,825। यानी इन दोनों फिगर का अगर हम एवरेज निकालें तो दोस्तों ये आता है अट्ठारह हजार पांच सौ चौरानवे। लेकिन OROP 2 में आपको कितना मिला? 18,807 ये आपको मिला। लेकिन एवरेज से थोड़ा सा आपको यहाँ पे ज्यादा मिला, ज्यादा फायदा नहीं मिला आपको, लेकिन थोड़ा बहुत। एवरेज जो आ रहा था वो आ रहा था अट्ठारह हजार पांच सौ चौरानवे और आपको मिला अट्ठारह आठ सौ सात। ऐसी दोस्तों नायक का देखिए 22 साल में देखिए मिनिमम जो दिया pcda cda ने वो दिया उन्नीस दो सौ पचास और मैक्सिमम जो दिया वो दिया बाईस हजार दो सौ अड़तीस। अगर आप इसका एवरेज निकालेंगे तो आता है बीस हजार सात सौ चालीस और एक्चुअल में आपको मिला कितना? इक्कीस हजार दो सौ चालीस। ऐसे अगर आप हवलदार का देखिए 24 साल में मिनिमम दिया गया बीस हजार दो सौ पिचहत्तर, मैक्सिमम दिया तेईस हजार एक सौ अड़तीस। अगर आप एवरेज निकालेंगे तो आता है ये इक्कीस हजार सात सौ छह और मिला कितना आपको बाईस हजार दो सौ सत्तावन। नायब सूबेदार का देखिए 26 साल में इक्कीस चार सौ दिया मिनिमम, मैक्सिमम दिया सत्ताईस एक सौ। दोनों का टोटल करेंगे फिर आधा निकालेंगे तो दोस्तों आएगा चौबीस हजार दो सौ पचास और मिला कितना आपको चौबीस हजार आठ सौ पच्चीस। सूबेदार का देखिए तीस साल में मिनिमम छब्बीस चार सौ, मैक्सिमम पैंतीस छह सौ, एवरेज निकालेंगे तो सूबेदार को मिला इकतीस हजार। तो दोस्तों ये तो थी OROP 2 की फिगर जो pcda cda ने जवाब दिया था कि हमने मिनिमम मैक्सिमम ये लिया, यानी एवरेज कुछ और आ रहा था, एवरेज यहां पे कुछ और है, लेकिन इससे बढ़कर आपको मिला एक्चुअल में थोड़ा बहुत अमाउंट यहां पे बढ़कर मिला। लेकिन दोस्तों ये मैक्सिमम फिगर नहीं है, मिनिमम ही बढ़ोतरी है। दोस्तों यहां पे आपने देखा कि मिनिमम और मैक्सिमम कैसे लिया, यहां पे ये दिखा रहे हैं मैक्सिमम इतनी फिगर, लेकिन आपको मिला यहां पे मिनिमम। एक्चुअल में दोस्तों ये मैक्सिमम पेंशन नहीं है क्योंकि एवरेज यहां पे इस्तेमाल हो रहा है। अब दोस्तों सेम कंपैरिजन अगर हम OROP 3 में करें, यानी जो OROP 2 में मिनिमम मैक्सिमम फिगर थी, अगर हम सेम कंपैरिजन OROP 3 में करें मिनिमम और मैक्सिमम लेके, जो OROP 3 social media पे टेबल वायरल हो रखी थी, तो दोस्तों इसमें देखिए सबसे पहले सिपाही सत्रह साल, OROP 2 में मिनिमम पेंशन थी सत्रह तीन सौ तिरसठ, मिनिमम अब OROP 3 में हो गई अट्ठारह हजार पचास, मैक्सिमम हो गई बाईस हजार आठ सौ पचास, तो OROP 3 में पेंशन हो गई बीस हजार चार सौ पचास, यानी जो पहले मिल रही थी अट्ठारह आठ सौ सात, अब इससे बढ़कर हो जाएगी बीस चार सौ पचास, यानी OROP 2 की तुलना में OROP 3 में मिनिमम और मैक्सिमम यहां पे बढ़ाया गया है आपकी पेंशन को बढ़ाने के लिए। पहले अट्ठारह आठ सौ साठ थी, अब हो जाएगी बीस चार सौ पचास। नायक का देखिए मिनिमम यहां पे बढ़ गया, पहले OROP 2 में था उन्नीस दो सौ पचास, अब ये हो गया इक्कीस एक सौ। मैक्सिमम था पहले बाईस हजार दो सौ अड़तीस, अब ये हो गया सिर्फ छब्बीस सात सौ पचास, यानी मिनिमम और मैक्सिमम OROP 2 की तुलना में OROP 3 में आपका बढ़ गया, जिसकी वजह से आपकी पेंशन भी बढ़ गई। पहले थी नायक की इक्कीस दो सौ चालीस, अब हो गई है तेईस हजार नौ सौ पच्चीस। फिर दोस्तों हवलदार का देखिए मिनिमम भी बढ़ा और मैक्सिमम भी बढ़ा, पहले था बीस दो सौ पिचहत्तर, अब हो गया ये OROP 3 में बाईस सात सौ। मैक्सिमम था पहले तेईस एक सौ अड़तीस, अब हो गया ये सत्ताईस एक सौ, तो पेंशन हो गई यहाँ पे चौबीस नौ सौ एक हवलदार की चौबीस साल में, पहले थी ये बाईस दो सौ सत्तावन। अब दोस्तों मैं बात करूंगा जेसीओज रैंक की। अब देखिए दोस्तों OROP 2 में था एक नायब सूबेदार का 26 साल में इक्कीस चार सौ, OROP 3 में दिखा दिया ये छब्बीस आठ सौ मिनिमम पेंशन, मैक्सिमम दिखाया सत्ताईस एक सौ, OROP 3 में दिखा दिया अट्ठाईस चार सौ पचास, यानी पहले था चौबीस आठ सौ पच्चीस और ये बढ़कर दिखा दिया यहाँ पे सत्ताईस छह सौ पच्चीस। सूबेदार का देखिए तीस साल में पहले मिनिमम दिखाया था छब्बीस चार सौ, अब ये बढ़ा दिया यहाँ पे OROP 3 में बत्तीस हजार पचास, मैक्सिमम था पहले पैंतीस छह सौ, फिर यहाँ पे मैक्सिमम बढ़ा दिया OROP 3 में चौंतीस हजार, पहले थी पेंशन सूबेदार की इकतीस हजार, अब OROP 3 में दिखा दी तैंतीस हजार पच्चीस रुपए। यानी दोस्तों OROP 2 की तुलना में OROP 3 में यहाँ पे बढ़ा के दिया पेंशन, मिनिमम भी बढ़ा के दिया है और मैक्सिमम भी बढ़ा के दिया है, जिसकी वजह से OROP 3 में आपकी यहाँ पे पेंशन बढ़ रही है।
लेकिन दोस्तों सवाल खड़ा होता है जेसीओज रैंक का। ये तो हमने माना कि सिपाही की बड़ी पेंशन, नायक की बड़ी पेंशन, हवलदार की बड़ी पेंशन, लेकिन इसमें नायब सूबेदार की भी बढ़ाई है पेंशन, सूबेदार की भी बढ़ाई है पेंशन, ऐसी ऑनरी कैप्टन तक बढ़ाई है pension O R O P three में। लेकिन दोस्तों जो इन्होंने ये आंकड़े लिए मिनिमम मैक्सिमम, इसकी कोई वास्तविकता नहीं है। दोस्तों ये एक्चुअल में पता नहीं लगता कि वाकई में क्या मिनिमम मैक्सिमम इतना ही आएगा एक सूबेदार का, नायब सूबेदार का, क्योंकि दोस्तों O R O P two बनाने के लिए 2018 का कैलेंडर यूज किया था, जितने भी रिटायरी आए थे। तो 2018 के बाद 2023 में लगभग 4 से 5 सालों में क्या पेंशन में बहुत बड़ा गैप आ गया होगा, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन दोस्तों जो मिनिमम मैक्सिमम है वो इसी के आसपास आपका रहेगा। जी हाँ दोस्तों, ये फिगर कुछ और है, इसमें मिनिमम मैक्सिमम को ज्यादा ही बढ़ा के दिया है। लेकिन दोस्तों जो एक्चुअल में मिनिमम मैक्सिमम होगा वो इसी के आसपास होगा जो O R O P two में pcda cda ने जवाब दिया है आरटीआई के बेस पर, जो उन्होंने आंकड़े दिए हैं उसी के आसपास आपके फिगर होंगे मिनिमम और मैक्सिमम के। यानी जितनी आपकी pension O R O P two में सेट करी गई है उसी के आसपास आपकी O R O P three में पेंशन होगी, उसी के आसपास। जैसे सूबेदार की यहां पे फिक्स करी है इकतीस हजार और यहां पे दिखा रहे हैं O R O P three में सोशल मीडिया पे तैंतीस हजार पच्चीस रुपए, यानी मिनिमम मैक्सिमम दिखाया चौंतीस हजार और बत्तीस हजार पचास। तो क्या 2023 में जो सूबेदार आ रहे हैं वाकई में उनकी पेंशन क्या चौंतीस हजार और बत्तीस हजार पचास है? ये देखने वाली बात होगी। कई सूबेदारों को बहुत तगड़ा नुकसान हुआ है सेवन सीपीसी में। तो दोस्तों यहां पे तो दिखा रहे हैं तैंतीस हजार पच्चीस, लेकिन ये फिगर इकतीस हजार के आसपास हो सकती है, इकतीस हजार के आसपास। या फिर नायब सूबेदार की यहां पे चौबीस आठ सौ पच्चीस दिखाई है, तो इसी के आसपास ये फिगर हो सकती है। और यहां पे दिखा रहे हैं सत्ताईस हजार छह सौ पच्चीस। तो दोस्तों मिनिमम मैक्सिमम सोशल मीडिया की टेबल में बहुत जबरदस्त तरीके से बढ़ाया। और जैसा मैंने आपको बताया जो O R O P two में आपकी पेंशन है उसी के आसपास आपकी फिगर घूमेगी O R O P three में। देखने वाली यह बात है, क्या जेसीओस की पेंशन क्या फिर से माइनस में जाएगी, ये देखने वाली बात होगी। तो दोस्तों ये कुछ मैंने आपको जानकारियां दी, आई होप सारी जानकारी आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो दोस्तों ये मैंने आपको डिफरेंस समझाया मिनिमम और मैक्सिमम में, O R O P two में जो pcda cda ने जवाब दिया और फिर जो टेबल सोशल मीडिया पे आई O R O P three की, आपको सही से समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों ऐसी जानकारी अक्सर मैं लाता रहता हूँ। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं जिसका नाम है Rakshit Khanna. Thank you so much.